जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे केसरिया food colour. ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई केमिकल या प्रिजर्वेटिव यूज़ नहीं किया है और ना ही इसमें किसी तरह का कोई कलर या एसेंस यूज़ किया है। यह फ्री ऑफ़ कॉस्ट है। आप इसे मिठाई बनाने में, जैसे खीर में, रबड़ी में, रसमलाई में, केक में, बिस्किट में, आइसक्रीम में, कैंडी बनाने में या फिर शरबत बनाने में काम में ले सकते हो। इससे हमारे स्वास्थ्य को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसे तैयार करना भी बहुत आसान है, यह कुछ ही मिनटों में, बल्कि यूँ कहें कि सेकंड्स में तैयार हो जाता है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये फूल। इन्हें हम पारिजात या हार श्रृंगार के फूल कहते हैं। इन फूलों की खास बात यह है कि ये रात में खिलते हैं और सुबह सूर्योदय होने के साथ ही झड़ जाते हैं। ये फूल सितंबर माह में आना शुरू होते हैं और दो तीन महीने तक आते हैं। दिखने में ये फूल बहुत ही सुंदर होते हैं और इनमें बहुत अच्छी भीनी भीनी खुशबू आती है। रात में खिलने के कारण कुछ लोग इन्हें रात की रानी भी कहते हैं, लेकिन ये रात की रानी के फूल नहीं है। रात की रानी और हार श्रृंगार दोनों अलग अलग फूल हैं। हार श्रृंगार के पत्तों व फूलों का काढ़ा बहुत सी बीमारियों में, अर्थराइटिस में, साइटिका में, बॉडी पेन में, फीवर में बहुत ही फ़ायदेमंद है। यह हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है। आप गूगल पे सर्च करके इसके फ़ायदे देख सकते हो। आप इन्हें सुखाकर साफ़ सूखे एयर टाइट जार में स्टोर कर सकते हो। ये डेढ़ दो साल भी ख़राब नहीं होंगे। और इन फूलों की खास बात यह है कि ये शंकर भगवान को बहुत प्रिय है। आप इन्हें शंकर भगवान पे चढ़ा सकते हो। ये फूल आकार में छोटे होते हैं और इनकी पंखुड़ियाँ सफ़ेद रंग की होती है और इनका डंठल केसरिया रंग का होता है। एक फूल में करीब सात आठ पंखुड़ियाँ होती है और पीछे का हिस्सा केसरिया होने के कारण ये फूल बहुत ही सुंदर लगते हैं। आप देख रहे होंगे कि दिखने में ये फूल कितने प्यारे हैं और इनमें खुशबू भी बहुत ही अच्छी भीनी भीनी खुशबू आती है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं इनसे कलर बनाना। कलर बनाने के लिए मैंने ली है ये खरल। अब हम फूलों का जो वाइट पार्ट है, यानी कि जो पंखुड़ियाँ हैं, उन्हें अलग कर देंगे और जो केसरिया पार्ट है, उसे हम अलग कर देंगे। आप इस तरह से इन पंखुड़ियों को अलग कर दें और इसमें क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले लें, जितने भी आपको ज़रूरत हो कलर की, आप उस हिसाब से फूलों के डंठल आप ले सकते हैं। जब भी आप खाने में food colour का यूज़ करें तो ये hundred percent natural fresh colour बनाकर ही काम में लें। ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और सबसे अच्छी बात ये है कि इसे बनाने में ना तो कोई मेहनत लगती है, ना ही समय लगता है और ना ही कोई पैसा लगते हैं। बस कुछ सेकंड्स में ये तैयार हो जाता है। मैंने 20-25 फूलों की पंखुड़ियाँ अलग कर दी है और अब हम इनको पीसेंगे।
ये मैंने ताज़ा फूल लिए हैं, इसमें कुछ भी मिलाया नहीं है और ना ही इसमें कुछ मिलाने की ज़रूरत है। और अब हम इसे दरदरा पीसेंगे। आप देख रहे होंगे कि फूलों ने अपना कलर छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। मैंने अभी इसमें पीसना शुरू किया है। मार्बल जो वाइट कलर का था, अब ये केसरिया कलर का, कुछ कुछ केसरिया कलर का होने लग गया है। और इनको ज़्यादा बारीक पीसने की आवश्यकता नहीं है, इन्हें हम मोटा मोटा ही पीसेंगे इस तरह से। बहुत कम समय में ये कलर तैयार हो जाता है। आप देख रहे होंगे कि फूलों ने कितना अच्छा कलर छोड़ दिया है। मार्बल जो पहले वाइट कलर का था, अब एकदम केसरिया कलर का हो गया है। हम इन्हें इतना ही पीसेंगे, बिल्कुल बारीक करने की आवश्यकता नहीं है। अब हम इन्हें एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इस तरह से हम इन्हें पीस कर एक बॉल में निकाल लेंगे। अब मैंने इन्हें एक बॉल में निकाल लिया है। आप देख पा रहे होंगे कि इन फूलों का कितना अच्छा कलर आया है। अब मैंने लिया है हल्का गर्म दूध। यदि आप इसे मिठाई में यूज़ कर रहे हैं तो दूध में तैयार कर सकते हो। यहाँ मैंने लिया है तीन चार टेबल स्पून दूध। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से दूध कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब आप देख रहे होंगे कि दूध का कलर एकदम पीला हो गया है। बहुत कम मेहनत में ये कलर तैयार हो जाता है। अब हम इसको पेस्ट में डाल देंगे और कुछ सेकंड्स के लिए इसको इसी तरह से हिलाएँगे। आप देख रहे होंगे कि कितनी बढ़िया कलर आ गया है। देखते देखते अब हम इसे छान लेंगे। अब जब भी इसे काम में लें तो छान कर काम में लें। इस तरह से अब हमने इसको छान लिया है और जो वेस्ट बचा है उसे फिर से आप दो तीन चम्मच दूध डाल के तैयार करेंगे तो ये अपना कलर फिर से छोड़ देंगे। इस तरह से आप ये प्रोसेस दो तीन बार अपना सकते हो। इस तरह से फ्रेश केसरिया कलर रेडी हो गया है। आप इसे किसी भी मिठाई, आइसक्रीम में काम में ले सकते हो। ये तो हमने दूध के साथ तैयार किया है, लेकिन यदि आप शरबत बनाना चाहते हैं या आइसक्रीम कैंडी बनाना चाहते हैं तो आप इसे पानी से भी तैयार कर सकते हैं। अब हम इसे बनाएँगे पानी के संग। मैंने 20-25 फूलों के डंठल लिए हैं और थोड़ा पानी इसमें डाल दिया है। इसे भी हम दरदराई पीसेंगे इस तरह से। और कलर तो आप देख ही रहे होंगे कि पीसने के बाद कितना अच्छा फूलों ने अपना कलर छोड़ दिया है। अब इसे हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, दूसरे बर्तन में। इस तरह से अब हम इसमें मिलाएँगे गुनगुना पानी। पानी आप हल्का गर्म ले। यहाँ मैंने लिया है चार चम्मच पानी। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हो। अब हम इसमें कुछ सेकंड्स के लिए इसको हिलाएँगे। अब फूलों ने अपना कलर छोड़ दिया है पूरी तरह से और इसे हम छान लेंगे। छानने के बाद हम देखेंगे कि कितना बढ़िया कलर आया है और ये तैयार हो गया है हमारा नेचुरल food colour. आप जब भी food colour यूज़ करें तो इसी तरह से नेचुरल कलर बनाकर यूज़ करें।
इसे आप शरबत में, आइसक्रीम में, कैंडी में यूज़ कर सकते हो। और इसकी खास बात ये है कि इससे हमारी सेहत को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है। ये हमारी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है। और इसका एक और यूज़ है कि आप इसे जल में मिलाकर शंकर भगवान का अभिषेक कर सकते हो। आप ये कलर बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें और आर्टिफिशियल कलर की जगह नेचुरल कलर का ही यूज़ करें। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय श्री कृष्णा।